आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ kachori recipe. Kachori आपने बहुत प्रकार की बनाई भी होगी और बहुत प्रकार की खाई भी होगी फ्रेंड्स। तो आज हम कुछ अलग तरीके की kachori recipe बनाने जा रहे हैं। ये सूरत की फेमस रेसिपी है kachori, कच्चे तुअर दाल की kachori. तो फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
फ्रेंड्स, मैं उषा फिकर कुक के चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
kachori बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये ग्रीन वाले कच्चे वाले तुअर के दाने लिए हैं और ये तुअर के दाने मैंने मार्केट से लाकर इसके अच्छे से छिलके छुड़ाकर इसके दाने ले लिए थे फ्रेंड्स, और उसे अच्छे से छांट भी लिया था। और साथ में मैंने आठ दस कली लहसुन ली है, अदरक लिया है एक पिंच और दो लाल मिर्ची ली है, साथ में मैंने हरा धनिया लिया है। तो सबसे पहले हम एक मिक्सी जार लेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक मिक्सर जार ले लिया है। तो ये तुअर के दाने हम मिक्सी जार में डाल देते हैं। साथ में अब इसमें हम डालेंगे ये जो मैंने लहसुन लिया है आठ दस कलियाँ, उसको भी डाल देते हैं इसी के साथ में। साथ में एक पिंच जो अदरक का टुकड़ा लिया था उसे भी डाल देते हैं। ये दो हरी मिर्च भी डाल देते हैं साथ में। और ये जो लाल मिर्च लिए थे इसके डंडी निकाल कर इसे भी इसमें डाल देते हैं। और यहाँ मैंने जो धनिया लिया था हरा वाला उसे भी थोड़ा रख बचाकर और थोड़ा ले लेते हैं इसे हाथ से ही तोड़कर। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, इसमें ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है, थोड़ा सा दो चम्मच हम इसमें पानी ऐड करेंगे। अब मिक्सी जार का ढक्कन लगाकर इसे अच्छे से दरदरा पेस्ट बना लेते हैं। तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर मैंने दरदरा पेस्ट बनाकर रेडी कर दिया है। और देखिए एकदम दरदरा है, मैंने फाइन पेस्ट नहीं, एकदम दरदरा पेस्ट बनाना है। kachori के लिए दरदरा पेस्ट चाहिए। तो सबसे पहले हम आटा लगाकर तैयार करते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक बर्तन लिया और यहाँ पर 200 ग्राम मैंने मैदा लिया है और उसे अच्छे से छान कर ले लिया था। साथ में एक चम्मच यहाँ पर हम नमक डालेंगे और आपस में मिक्स कर देंगे नमक और मैदे के साथ में। नमक को अच्छे से मिक्स कर लिया है मैंने। तो अब इसमें मोयन के लिए हम दो चम्मच रिफाइंड ऑयल लेंगे, आप घी भी ले सकते हैं, मैंने यहाँ पर रिफाइंड ऑयल लिया है। और इसको अच्छे से मोयन देंगे सारे मैदे में और दोनों हाथ से रफली से अच्छे से मोयन देना है। तो मोयन अब हमारा रेडी हो गया। देखिए अच्छे से बाइंडिंग होने लगा। तो ये परफेक्ट मोयन तैयार हो गया है। तो अब इसे हम डो तैयार कर लेते हैं। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम इसे रोटियों के जैसे आटा गूंद के हम तैयार करते हैं, उसी तरह हमें ये कचौरियों के लिए भी आटा तैयार करना है। और थोड़ा थोड़ा हाथों से ही पानी डालकर हम इसे बाइंड करेंगे।
तो मैंने यहाँ पर लगभग चार चम्मच पानी का यूज़ किया है, ज़्यादा पानी मैंने नहीं डाला है। अब इसे अच्छे से बाइंड कर लेते हैं मसल मसल कर। तो देखिए बाइंडिंग हो गई है। तो इसे रेस्ट करने के लिए हम 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे और देखिए इसी तरह टाइट आटा हमें लगाकर तैयार करना है और इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देते हैं। तब तक हम स्टफिंग तैयार करते हैं। तो स्टफिंग के लिए मैंने यहाँ पर एक पैन ले लिया है, गैस पे चढ़ा दिया है, वो गर्म हो गया था। तो मैंने इसमें एक चम्मच रिफाइंड ऑयल डाल दिया है, साथ में एक चम्मच अब इसमें जीरा डाल देंगे। ऑयल हमारा अच्छा गर्म हो गया था। तो जब हमारा जीरा अच्छे से हल्का गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तो जो हमने पेस्ट बनाकर दरदरा तैयार किया है उसे डाल देंगे। इसमें हमें कोई चीज़ नहीं डालना ऊपर से, क्योंकि हमने साथ में सब ग्राइंड कर दिया है। तो इसे डालने के बाद हम अच्छे से भून लेंगे इसे। जो हमने पानी इसमें डाला था वो भी अच्छे से सूख जाए, स्टफिंग के लिए परफेक्ट तैयार हो। तो अब यहाँ पर हम एक चम्मच से भी छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च लिए हैं और साथ में हल्दी पाउडर छोटी चम्मच और आधी छोटी चम्मच मैंने यहाँ पर धनिया पाउडर लिया है। और स्वाद के अकॉर्डिंग इसमें नमक ऐड कर देंगे। नमक वैसे हमने पहले भी डो में डाला था और साथ में अब थोड़ा सा भी इसमें भी डाल देते हैं और जो धनिया मैंने बचाया था उसे भी डाल दिया है। अब स्वाद के इसमें ज़्यादा फ्लेवर डालने के लिए जैसे सूरत में बनाई जाती है तो मैंने यहाँ पर एक चम्मच चीनी लिया है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ताकि सारे जो इंग्रेडिएंट हैं आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए और अच्छे से भूनकर रेडी हो जाए। जो हमारे हम लोगों ने मसाले इसमें ऐड किए हैं वो भी अच्छे से भूनकर रेडी हो जाए। तो देखिए कितना परफेक्ट बनकर हमारा स्टफिंग तैयार हो गया है और पैन भी छोड़ दिया है अच्छे से। तो अब हम चलते हैं अपने डो की तरफ। तो देखिए यहाँ पर डो फूल कर हमारा रेडी हो गया है। इसे थोड़ा हम चिकना कर लेते हैं मसल मसल कर। तो ये चिकना हो गया डो हमारा। तो अब इसके हम छोटे छोटे बॉल्स बना लेते हैं। जैसे हमें कचौरियाँ बनानी है जिस हिसाब से बड़ी छोटी मोटी पतली उस हिसाब से हम इसका नींबू जैसा आकार बॉल बना लेंगे। तो यहाँ पर मैं सारे बॉल्स साथ में बना लेती हूँ पहले। और जब ये कचौरियाँ बनकर रेडी होगी तो फ्रेंड बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो देखिए मैंने सारे कचौरियों का आटा बॉल नींबू के आकार का बनाकर तैयार कर लिया था। अब यहाँ पर मैंने जो आटा लिया था एक, उसे अच्छे से गोल शेप देकर उसे कचौरियों का शेप देती हूँ, गहराई कर दिया है मैंने। तो अब स्टफिंग भर देते हैं इसमें। तो मैंने एक चम्मच स्टफिंग इसमें भर दी है और इसे अच्छे से बंद कर लेते हैं।
और इसका जो ये फर्स्ट मुंह ऊपर का जो हेड होता है उसे अच्छे से हमें बंद करना है ताकि पर कचौरियाँ हमारी फटे ना तेल में जब हम इसे फ्राई करें। और आप हाथों से ही कचौरी परफेक्ट तरीके से बना सकते हैं। तो देखिए मैं यहाँ से हाथों से ही बनाकर रेडी कर रही हूँ और इसे हाथों से थोड़ा सा आप बढ़ा लीजिए तो ये बनकर रेडी हो गया। दूसरा मैं बनाकर आपको दिखाती हूँ बेल कर। तो यहाँ पर मैंने बेलन चौका लिया है। अब इसमें एक नींबू के आकार का बॉल लेकर उसे बेल लिया है मैंने और पतला ही बेलना है फ्रेंड्स। कचौरियों को हमें ज़्यादा मोटा नहीं रखना है, नहीं तो वो अंदर से पकेंगे नहीं। तो यहाँ पर मैंने देखिए एकदम पतला बेल कर तैयार कर लिया है। अब इसमें भी एक चम्मच स्टफिंग भर देते हैं और इसके भी हेड को अच्छे से बंद कर देते हैं। देखिए मैं एक एक प्लेटें जैसा बनाकर इसको अच्छे से बंद कर रही हूँ ताकि ये तेल में फटे ना। और इसे बेल लेती हूँ। आपको जैसा अच्छा लगे, जैसा सूटेबल लगे, आप उस प्रकार से कचौरी बनाकर तैयार कर सकते हैं या हाथों से या बेल कर। तो देखिए ये यहाँ पर मैंने सारे बनाकर रेडी कर दिए हैं। तो अब चलते हैं गैस की तरफ। मैंने गैस पे तेल गरम करने के लिए रख दिया था। तो इसमें छोटा सा डो डालकर हम चेक कर लेते हैं कि तेल हमारा गरम हुआ या नहीं। तो तेल हमारा अच्छा गरम हो गया। इसे लो मीडियम आंच पे ही हमें तेल कचौरियों को सेकने के लिए तेल गरम करना है। तो तेल हमारा गरम हो गया। तो अब इसमें हम कचौरी ऐड कर देते हैं। तो मैंने एक डाल दिया है। कढ़ाई में जितनी आपकी जगह रहे आप एक साथ में फ्राई कर सकते हैं। तो दो मेरे कढ़ाई में आ सकते हैं। तो मैंने दो ऐड कर दिया है इसमें। अब इसे एक एक तरफ सीखने देंगे अच्छे से। तो देखिए एक तरफ ये सीख गए और कितने फूले फूले बनकर रेडी हो गए। मैंने यहाँ कोई बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा का यूज़ नहीं किया है। तो एक साइड ये हमारे हो गए हैं। तो इनको हम दूसरी साइड पलट लेते हैं। और देखिए फट फट भी गया है ये कचौरी हमारा कितना परफेक्ट। और लो मीडियम आंच पर बहुत ही खस्ता क्रिस्पी बनकर तैयार होती है कचौरियाँ। अगर हाई मीडियम आंच पर आप पकाएंगे तो ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे और आपके क्रिस्पी और क्रंची बनकर भी तैयार नहीं होंगे। तो ये दोनों साइड सीख गए हैं। तो अब इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं और सारी कचौरियों को हम इसी प्रकार से बनाकर रख लेंगे। तो मैंने यहाँ पर प्लेट में निकाल दिया। तो फाइनली हमारा सारा कचौरी बनकर रेडी हो गया। और साथ में मैंने लाल चटनी ली है, सॉस, और कितनी क्रिस्पी यम्मी बनकर तैयार हुई है फ्रेंड्स। तो मैं आपको इसे तोड़कर दिखाती हूँ। देखिए कितनी क्रिस्पी क्रंची बनी है और अंदर से भी दिखाती हूँ कि हमारी कचौरी बनकर कैसी रेडी हुई है एकदम परफेक्ट तरीके से। तो आपको हमारी रेसिपी अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।